हेलो दियर चिल्डेन वेलकम तो माई यूटूब चैनल आशी सेकेडमी दियार इन इस वीडियो आइम गूंग तेल यू एंसी आइटी सल्यूशन फ्रों चैप्टर 2 माइक्रो और आइजमें फ्रेंट्स एंफोए दियार इफ यू अन मैं चैनल प्ली सस्क्राइब मैं चैनल चैनल फ्रों किनो ओर भॉर यू वीडियो अपटेटश देट से अधाए इसमें फिलेंग दाने आइन जैने मिचकर प्लेंग मभांइस कालम Сब्सें चैनल कोते हैं चैनल जो आइक झालन कि में पक्ले 電यर चैनल को रो बहुक्ति आधर मैं That means, micro-organisms can be seen with the help of microscope. Next, देखिए, Blue-green algae fix directly from the air and enhance the fertility of the shell. तो क्या होते हैं? Blue-green algae fix क्या कर देते हैं? Nitrogen को fixing करने में help करते हैं. ठीक है? और वो directly from the air and enhance the fertility of the shell. Next question क्या है? शी देखिए, Alcohol is produced with the help of जो alcohol होता है, वो कितके help से produced होता है? तो इसका क्या हो जाएगा? Yeast से. तो पहले में क्या होगा? Microscope, Second में हो जाएगा Nitrogen, Third में yeast. Okay students, next question देखिए, D क्या है? Kala is caused by जो कॉल्रा होता है, वो डिजीज होता है, वो किसके कारण होता है? तो यह किसके कारण होता है? वो बैक्टिरिया या विवरियो कॉलरा, जो सेंटिफिक नेम है. तो कॉल्रा इस caused by बैक्टिरिया. Next question क्या है? टिक दे करेक्ट? Answer. अब इसमें टिक दे करेक्ट बताना है. तो सबसे पहला question क्या है? चलिए देखते हैं. Yeast is used in the production of तो yeast का use किसमें किया जाता है? Production of option A, sugar, option second, alcohol, option third, option third, third हो जाएगा आपका hydrochloric acid, तो yeast is used in the production of तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका alcohol. Okay students, next question देखें. Next क्या है? B, the following is an antibiotic. तो अब इसमें कौन सा option है? जो एक antibiotic है. अभी हम देखते हैं आगे. चलिए देखें. पहला क्या है? pseudium, bicarbonate, second क्या है? स्ट्रिप्रोमाइसीन, third क्या है? चलिए देखें, third क्या है? देख लेते हैं. हल्कोहल, और fourth है आपका yeast. तो कौन सा एक antibiotics है? तो इसमें आपका सही जवाब हो जाएगा. आपका antibiotics कौन सा है? यह आपका स्ट्रिप्रोमाइसीन. स्ट्रिप्रोमाइसीन, जो है, वो क्या है? एक्जाम्पल है, antibiotics का. सी देखें, carrier of malaria, kazi, protozoa, is. जो carrier of malaria होते हैं, कित के करन होते हैं? तो option A है आपका, यह फर्स्ट option है, फिमेल एनफिलीज मास्की टू. सेकंड क्या है? कौक्रोच. थर्ड क्या है? चले देखें, थर्ड जो है आपका, हाउस फ्लाई है, और फॉर्थ है आपका, बटर फ्लाई. तो इसमें बता ही, carrier of malaria, kazi, protozoa, is. तो इसमें यह हो जाएगा, आपका, फिस्ट ऑप्शन हो जाएगा, यह फिमेल एनफिलीज मास्की टू. ठीक है, वो carrier होते हैं, malaria के. D क्या है, चले देखें. The most common carrier of communicable disease is. जो most of common carrier होते हैं, communicable disease, वो किसके कारण होते हैं? आपका पहला option है, ant. इसमें क्या होगा, आपका, हाउस फ्लाई. ठीक है, थर्ड क्या होगा, तो पहला क्या है, ant. सेकंड क्या है, हाउस फ्लाई, थर्ड हो जाएगा, आपका, क्या है? थर्ड होगा, ड्रेगन फ्लाई, और फोर्थ हो जाएगा, आपका, इस्पाइडर, तो इसमें पताइए, the most common carrier of communicable disease, तो इसमें हो जाएगा, आपका, हाउस फ्लाई. Okay, students, समझ में आ रहा है, यह समझ में आ रहा है, तो वीडियो को लाइक करें. Next, E देखे, the bread or idli, ठीक है, dough rice, idli dough rice is because of, ठीक है, जो idli और doughsa जो बनता है, ठीक है, वो राइजे होता है, किसके करण़, A heat, second क्या होगा, gridding करके, ठीक है, और, first क्या है, heat, second क्या होगा, gridding, third हो जाएगा, growth of yeast cells, या fourth हो जाएगा, kneading करके, तो आप जल्दी से बताएं, the bread or idli dough rises because of growth of yeast cells, ओके students, यह आपका हो जाएगा, third option, next question देखे, the process of conversion of sugar into alcohol is called, ठीक है, process of conversion of sugar into alcohol, option A, nitrogen fiction, option B, या second option क्या होगा, molding, option third क्या होगा, चले दिखते हैं, option third होगा, या फिर fermentation, या fourth हो जाएगा, infection, तो जल्दी से बताएं, the process of conversion of sugar into alcohol is called, तो इसका सही जवाब हो जाएगा, आपका fermentation, ओके students, समझ में आया, क्या है, अगर देखे, next question क्या है, question number third क्या है, mass the organism in column A, with their action in column B, okay students, तो इसमे mass the column है, चले देखते हैं, आगे कौन सा question है, mass the column में, चले देख लेते हैं, mass the column में क्या है, bacteria दिया हुआ है, causing cholera, तो ये क्या होगा, mass the column, bacteria किसके होत कारण होता है, causing cholera, rhizovium क्या करता है, nitrogen fixing में help करता है, lactobacillus क्या होता है, setting of curd, मतलब कर्ड में help करता है, curd को convert करने में, yeast क्या होता है, baking of bread, अप रोटो जोगा क्या होगा, causing malaria, और virus क्या होगा, virus जोगा causing AIDS, ठीक है, ये सब के mass दिये हुए हैं, एक एक के साथ किया गया है, अब question number four देखे, can microorganism be seen with the help of with the naked eyes, if not, how can they be seen, मतलब क्या microorganism को हम naked eyes से देख सकते हैं, ये नहीं देख सकते हैं, तो हम किस से देख सकते हैं, तो इसका answer हो जाएगा, microorganism cannot be seen by naked eyes, क्योंकि हम अपने naked eyes से नहीं देख सकते हैं, they are very small, बहुत चोटे होते हैं, they can be seen by using a microscope, only microscope के help से हम microorganism देख सकते हैं, और कहा जाएग, उन्हें हम ऐसे नहीं देख सकते हैं, next question क्या है, what are the major group of microorganism, major group पॉन कों से है microorganism के, उनका नाम बताना है, तो आप आगे देखे, तो पहला क्या होगा, the major groups of microorganisms are as follows, तो नीचे दिये गए हैं, तो इसमें सबसे पहला क्या होगा, तो सबसे पहला हो जाएगा आपका bacteria, second क्या होगा, fungi, third क्या होगा, आपका protozoa, ठीक है, और ये fourth क्या होगा, fourth हो जाएगा आपका algae, और fifth हो जाएगा आपका virus, ये major groups है, micro-organism, bacteria, fungi, protozoans, algae and virus, next question क्या है, name the micro-organism which can fix atmospheric nitrogen in the cell, तो ऐसे कौन सा और्गनिस्प का नाम बताना है, जो nitrogen fixing में help करता है, तो इसका हो जाएगा आपका rhidovium bacteria है, जो nitrogen fixing में help करता है, okay students, सबंद में आ रहा है, question number seven, write ten lines on the usefulness of micro-organisms in our lives, मतलब हमारे जीवन में क्या usefulness है, micro-organisms, उनकी ten lines बताना, तो सबसे पहला देखे, the use of micro-organisms are listed below, तो सबसे पहला क्या होगा, चले देखे, micro-organisms किस तरह हमारे जीवन को help करते हैं, तो सबसे पहली बात करें, जैसे bacteria की बात करें है, bacteria like, जैसे, क्या होगा है, lactobacillus, मतलब जो milk को convert कर देता है, curd में, वो क्या करता है, bacteria like lactobacillus convert milk into, किसमें कर देता है, curd, तो इस प्रकार हमारे, कहा जाए, लाइब्स में हमारे, human need के लिए ज़रूरी होता है, next, क्या है, bacteria also involved in the making of cheese, तब पनीर बनाने में भी, bacteria का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है, तो next, देखे, third, क्या है, चलिए, acetobacter, acet is used for producing acetic acid from alcohol, ठीक है, अब, acetic acid जो है, alcohol से produced करने में, वो bacteria का रोल होता है, next, क्या है, yeast is used in the commercial production of alcohol जैसे हो गया, wine हो गया, and bakery products, ठीक है, उसमें yeast का यूज़ किया जाता है, ठीक है, next question देखे, question number five क्या है, next point क्या है, some specific micro-organisms are helpful in manufacturing of antibiotics, antibiotics को बनाने के लिए, भी micro-organisms हमारे लिए helpful होते है, next point क्या है, micro-organisms act as a clean, cleanizing agent and decompose the waste product in our manure, ठीक है, और micro-organisms क्या करते हैं, वो हमारे waste, छेले next point क्या है, seven point क्या है, dead or weakened microbes are used in the preparation of vaccines, ठीक है, तो इसके बनाने में यूज़ किया जाते हैं, next क्या है, eight point क्या है, some bacteria fix atmospheric nitrogen and increase soil fertility, ठीक है, मतब nitrogen fixing में help करते हैं, जिससे soil की fertility increase हो जाती है, nine क्या है, algae, yeast, fungi are bacteria may be used as an ingredients, or a substitute for protein-rich foods that are suitable for humans or animals, consumption, ठीक है, तो इस प्रकार हमारे microorganism हमारे body के लिए helpful होते हैं, ठीक है, next क्या है, ten point क्या है, last point क्या है, some microorganisms are taken as a probiotics that are believed to provide, health benefits when consumed, ठीक है, और भी जब बात करें, जब हम इनके consume करते हैं, तो हमारे body को health के benefits को provide करते हैं, फिर क्या है, question number eight क्या है, write a short paragraph on harmful effects of microorganism, अब इसमें हम एक paragraph लिखना है, जिसमें harmful effects बताना है, जिससे पहला देखे, microorganism cause diseases in plants and animals, ठीक है, plants और animals में diseases हो जाते हैं, जैसे example के तौर पे, काला जो होता है, वो human beings में हो जाता है, किसके करण होता है, वो bacteria के करण, ठीक है, जैसे हम vivrio cholera कहते हैं, और animals की बात करें, animals में क्या होते हैं, virus के करण, food and mouth disease हो जाता है, ठीक है, तो इस तरह हमारे, micro organism हमारे लिए, harmful होते हैं, ठीक है, तो समझ में आया, next देखे, और भी बात करें, micro organism क्या करते हैं, spoil कर देते हैं, food को, ठीक है, खराब कर देते हैं, by the decomposition of food material, मतलब जब food खराब हो जाता, तो वो decomposed हो जाते हैं, और सम micro organism क्या होते हैं, वो spoil कर देते हैं, leather को, and cloth को, कपडे को, चमडे को, खराब कर देते हैं, और micro organism, also responsible, for food poisoning, मतलब food को खराब करने में भी, कौन करता है, वो micro organism, ओके स्टुडेंट्स, समझ जब जब हैं, question number 9, देखे क्या है, what are antibiotics, what precautions must be taken, while taking antibiotics, ठीक है, एंटिबाइटिक्स क्या होते हैं, उनके क्या precautions होते हैं, जब हम antibiotics लें, तो सबसे पहले देखे, chemical agents that kill or stop the growth of disease, मतब जो रोगों को ग्रोथ को खतम कर देते हैं, या micro organism को ग्रोथ को खतम कर देते हैं, उन्हें हम antibiotics कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, उन्हें हम antibiotics कहते हैं, जो ऐसे एजेंट होते हैं, जिने हम kill कर दिया जाता है, Antibiotics should be taken only on the advice of qualified doctor मताब antibiotics लेने से पहले एक qualified doctor से में advice लेनी चाहिए Also one must complete course prescribed by the doctor ये बिना doctor से हमें दवार नहीं लेनी चाहिए Thank you for watching the video If this video helped you Please hit the like button Do share the video with others So they can learn from this topic Do subscribe my channel for new video update